यही एक टिपिकल बिहेवियर होता है बुल मार्केट का, कि जहां पर मार्केट जो है वो टकाटक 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 ऊपर ही ऊपर ऊपर ही ऊपर चलती चली जाती है। करेक्शन जो आती है वहां पर हमारे को थोड़ी देखने को मिलती है, बट जो मूव देखने को मिलता है वो हमारे को काफ़ी तेज़ और काफ़ी बड़े मूव देखने को मिलते हैं। जैसे कि हमारे को जो है 2020 में कोरोना के टाइम पे एक हमारे को लो देखने को मिला 7500 का, उसके बाद आज मार्केट 23,000 पे यहाँ पे हमारी खड़ी है। अभी यहाँ से भी हमारे यहाँ से भी काफ़ी ऊपर जाने वाले हैं। बट आपको गाइस ये आपको मैं एक बार रिमाइंड करा दूं कि यहाँ से जो हम ऊपर जाने वाले हैं वो कहीं ना कहीं कहीं ना कहीं अपनी एक टॉपिंग एरिया के आसपास जा रहे हैं। मतलब कहने का यहाँ पे हम 70 टू 75% हम रास्ता यहाँ से चल के आ चुके हैं। अब हमारे पास यहाँ पे 25% का ही रास्ता यहाँ से बचा है। अगर अभी तक भी आपने Stock Market से पैसा नहीं कमाया है, अभी तक भी आप यहाँ पर लॉस करो तो गाइस आपके पास ज़्यादा अपॉर्चुनिटी का टाइम नहीं है। अब यहाँ से अगर मार्केट अपसाइड की तरफ जाएगी, यहाँ से 4 महीने, 6 महीने, 8 महीना, तो अगर आपने ये टाइम पीरियड भी मिस कर दिया, कहीं ना कहीं आपने इस टाइम पीरियड का बेनिफिट नहीं लिया, क्योंकि यहाँ पर भी बहुत से ऐसे स्टॉक्स हैं जिन्होंने यहाँ पे मोमेंटम अभी तक नहीं दिखाया है। अगर आप इस चीज़ का बेनिफिट लेना चाहते हैं, ये रैली मिस नहीं करना चाहते, तो बुलेटिन को बिल्कुल भी मिस मत करें। बुलेटिन आपकी काफ़ी हेल्प कर सकता है, क्योंकि वहाँ पर मैं आपको अपनी लेबलिंग करके देता हूँ कि यहाँ पर कौन से स्टॉक में क्या होने की पॉसिबिलिटी है। और बहुत से ऐसे स्टॉक्स हैं जो बहुत ही तेज़ी से ऊपर की तरफ जा रहे हैं, जैसे कि एग्जाम्पल के तौर पे भारत फोर्ज, ठीक है, HAL और रेलवे सेक्टर के जो प्राइवेट वाले हैं वो बहुत तेज़ी से काफ़ी ऊपर आ चुके हैं। उसके अंदर भी हमारे को जो है थर्ड वेव एक्सटेंशन ऑलरेडी मिल चुकी है, फोर्थ वेव भी वो कहीं ना कहीं कर रहे हैं, तो उसके अंदर एक लास्ट की फिफ्थ वेव अभी बची हुई है। अगर आप ये फिफ्थ वेव के अंदर अगर आप ट्रैप हो गए तो गाइस फिर आपको समझिए कि 3-3 4-4 साल के लिए जब मार्केट करेक्शन में जाएगी तो आपको वहां पर काफ़ी पेन होने को मिल सकता है। या तो आप पेन आने से पहले ही मार्केट से एग्जिट कर लीजिएगा प्रॉफिट लेकर के, या फिर मार्केट आपको एग्जिट कर देगी और वो जब एग्जिट करेगी तो आपको काफ़ी पेन भी देगी, मतलब आपका वहाँ पे लॉस भी देखने को मिलेगा। तो यहाँ पर कुछ ऐसे स्टॉक्स हैं जो अपने बहुत ही टॉपिंग के एरिया के आसपास तक ऑलरेडी आ चुके हैं और कुछ ऐसे स्टॉक्स के सेक्टर्स हैं जो नीचे से यहाँ पे घूमते नजर आ रहे हैं, जो कि हम अपने बुलेटिन के अंदर कवर करते हैं। अगर आप अभी इसको ज्वाइन करना चाहते हो तो लिंक मेरा डिस्क्रिप्शन में दिया है, आप इसको जरूर ज्वाइन कर लीजिए। वहाँ पर आपको मैं हर चीज़ गाइड करता रहूँगा। nifty bank nifty में क्या पैटर्न्स बन रहे हैं, इंटरनल वेव काउंट्स क्या बन रहे हैं, Stock Market में कौन से पैटर्न्स बन रहे हैं, कहाँ पर हमारे को एग्जिट करना चाहिए, कहाँ पर हमारे को वहाँ पे बाइंग करनी चाहिए, वो सारी चीज़ें मैं वहाँ पे आपको गाइड करता हूँ।